Hello everyone, good morning. जैसा कि आप देख रहे हो अभी मैं कहाँ पर हूँ, ये है मेरी मम्मी का bufellowshed, जहाँ पर इन्होंने अपनी बुफेलो बांधी होती है। हमने आ, मेरी ससुराल में गाय पाली हुई है और यहाँ पर मेरी मम्मी ने भैंस पाली हुई है। तो अभी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ bufellowmilking देखूंगी। सुबह सुबह ही आज उठ गई, वैसे थोड़ा लेट उठती थी मैं यहाँ पर मायके में, पर आज सोचा जैसे आपके साथ bufellowmilking की वीडियो शेयर करूँगी। पता नहीं ये बनाने देगी या नहीं बनाने देगी, क्योंकि ये जो भैंस होती है ना, वो ऐसा होता है कि किसी के हाथ में ही पड़ जाती है, मतलब किसी किसी के पास ही दूध देती है जो उसे दूध निकालते हैं। वैसा ही मम्मी के साथ भी है, ये मम्मी के पास ही देती है दूध, बाकी और किसी के पास नहीं देती दूध। तो पता नहीं ये मुझे बनाने भी देगी वीडियो या नहीं, पर मैं बनाऊंगी ज़रूर, जैसे तैसे दूर से ही बने चाहे। चलिए अभी देखते हैं कैसे निकालती है मम्मी से दूध।
ये देसी देखी नहीं ये बाबा ने देने नहीं।
हम्म।
ए, मेरा ही कुछ नहीं रखने। देख लेना था कि नहीं कुछ नहीं होना था ना।
हम्म।
कुछ नहीं रखने। फिर ये करी। ए, मेरा।
ले ले बस बस।
तो देखिए यहाँ पर मम्मी की भैंस गुस्सा हो गई थी क्योंकि उसको आदत नहीं है, जैसे ये आसपास किसी को भी नहीं फटकने देती। फिर भी मैं थोड़ा सा दूर से अभी वीडियो बना रही थी, लेकिन ये फिर से गुस्सा कर गई। ये देखिए फिर से गुस्सा हो गई और यहाँ पर मुझे वीडियो बनानी बहुत महंगी पड़ी।
सो, इसके बाद मैं दरवाजे के पास खड़ी हो गई और वहाँ से मैं वीडियो शूट कर रही हूँ, क्योंकि बार बार इसकी नज़र सिर्फ बाहर की तरफ को ही थी कि ये क्या कर रही है यहाँ पे। देखिए ध्यान इसका देखिए मेरी तरफ ही है बिल्कुल। तो ये देख रही थी कि क्या कर रही है बार बार, और मम्मी से बात कर रही थी कि मैं ही हूँ, कोई और नहीं है, कोई और नहीं तो उसे दूध निकाल रहा है, क्योंकि इसको आदत है सिर्फ मम्मी के पास ही देती है ये दूध।
ये भैंस का खाना, ये क्या खा रहा है, किधर से ज़रूरी।
हम्म। ये मेरी काका
सो अभी इसको खाना दिया जा रहा है। कुछ तो देखिए पहले भी दे देते हैं, कुछ बाद में देते हैं, और कुछ तो जैसे खाने के साथ ही दूध देती हैं, पर इसको बाद में दिया जाता है।
हाँ जी।
और ये भैंस का बच्चा, छोटा बच्चा, छोटी भैंस है ये, और ये लगभग शायद तीन या चार महीने की होगी अभी।
चल भाग अब। कर दी मैंने आपके साथ bufellowmilking की वीडियो शेयर। अभी आ गई मैं इधर, पर ओ भैंस ने बड़ा परेशान किया मम्मी को दूध निकालते बार। उसने गिरा ही दिया था एक बार तो सारा दूध, बट बच गया फिर लात मार दी। आपकी रिक्वेस्ट पर मैंने कर दी bufellowmilking की वीडियो शेयर। पहले जब मैं यहाँ थी ना अपने मायके में, तो जब मेरी शादी नहीं हुई थी तो बीच बीच में मैं करती थी bufellowmilking, जैसे थोड़ा बहुत कभी निकालती थी। मुझे बहुत शौक था जैसे दूध निकालने का भैंस से। तो जब मैंने सीखा भी था ना तो पूरा एक महीना मुझे दूध निकालना नहीं आया था, मैं मेरे से दूध नहीं निकलता था।
पूरा एक महीना मैंने लगाया था मम्मी के साथ, जैसे मम्मी अपने पास साथ बिठाती थी मुझे जब मम्मी ने दूध निकालना होता था। फिर जैसे तैसे करके मैंने सीख ही ली। फिर उसके बाद कभी कभी मैं करती थी bufellowmilking, पर अभी ये किसी के पास नहीं देती है दूध, तो इससे दूध निकालना बड़ा मुश्किल है। सिर्फ मम्मी के पास देती है, इसलिए मम्मी इससे दूध निकाल सकती है। और ये किसी के अपने आसपास भटकने भी नहीं देती। जब जब मतलब इसके पास भी खड़े हो तब भी ये दूध निकालने नहीं देगी फिर मम्मी को। तो बड़ी मुश्किल से मैंने वो वीडियो बनाई। ठीक है, बस आज मैंने आपके साथ ही सुबह बस buffalo milking की वीडियो ही शेयर की है। अभी मैं इसको यहीं पर ही ख़त्म करती हूँ। अभी मैंने अपना फेस भी वॉश नहीं किया है, बस सुबह सीधा उधर गई हूँ bufellowmilking की वीडियो बनाने। ठीक है, सो आज मैं वीडियो यहीं पर ही ख़त्म कर रही हूँ। I hope आपको मेरी ये पसंद आई होगी। कैसी लगी प्लीज़ एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching, bye bye.